नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कुलरिया, हिस्ट्री लेक्चर राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Jain एंड माथुर की ओर से आने वाली विश्व इतिहास की इन तीन किताबों में क्या डिफरेंस है। ये मैं शुरुआत में ही क्लियर कर देना चाहता हूं कि ये तीनों एक ही सीरीज की किताबें नहीं हैं, तीनों अलग-अलग किताबें हैं। ये जो मैंने ऊपर लिख रखी है 2021 की आधुनिक विश्व इतिहास पुनर्जागरण से शीत युद्ध तक, ये खासतौर से राजस्थान में Assistant professor के एग्जाम के लिए निकाली गई थी। हालांकि आप इसको दूसरे एग्जाम्स के लिए भी पढ़ सकते हैं। इसका पूरा रिव्यू आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, मैंने इसका रिव्यू किया था। इसमें जो दाईं तरफ आधुनिक विश्व इतिहास लिख रखा है, जो सामान्यतः आप पुस्तकें पढ़ते हैं और खरीदते हैं और इसके बारे में ही आपने ज़्यादातर यूट्यूब वगैरह पे देखा होगा, ये जो किताब है इसका ही शॉर्ट फॉर्म ये है। कुछ एक दो टॉपिक एक्स्ट्रा ऐड किए गए हैं, जैसे धर्म सुधार आंदोलन से संबंधित इसमें ऐड किया गया है। बाकी ओवरऑल देखें तो इसका ये है कि ये जो बड़ी बुक आती है 1500 से 2000 तक वाली आधुनिक विश्व इतिहास, इसको शॉर्ट में करके और अरेंज किया गया है Assistant professor के एग्जाम के अकॉर्डिंग। इसके अंदर कौन-कौन से टॉपिक हैं उसके लिए आप जो पहले वाला वीडियो है वो देखेंगे तो फायदा रहेगा आपको, क्योंकि अभी मैं पूरी बातें इसके अंदर नहीं बता पाऊंगा। वैसे दो पेज में है, आप थोड़ा शॉर्ट में देखना चाहें तो देख सकते हैं। बाकी पूरी बातें इसकी मैं नहीं बता पाऊंगा क्योंकि फिर वीडियो लंबा हो जाएगा और पहले से मैं इसका रिव्यू कर चुका हूं, तो वहां से आप इसको देख सकते हैं। तो ये किताब अलग रख देता हूं। अब बची ये दो किताबें। जो पहले वाली ये जो किताब दिखाया मैंने, ये छोटी किताब है इनकी तुलना में और लगभग दो सौ सत्तर रुपये में मिल जाती है और ऑफलाइन आपको शायद सस्ती भी मिल जाए और ढाई साढ़े चार सौ के आसपास इसमें पेज हैं, 450 के आसपास। अब ये 900 से ज़्यादा पेज की दो किताबें हैं। दोनों देखिए काफ़ी भारी भरकम किताबें हैं, दोनों में ही 900 से ज़्यादा पेज हैं। ये जो आधुनिक विश्व इतिहास ग्रीन कलर वाली आपको दिख रही है, 1500 से 2000 तक का इतिहास, इसमें 919 पेज हैं। और ये जो विश्व इतिहास 1500 से 1950 पेज की, इसमें 964 पेज हैं। अब इन दोनों किताबों में क्या डिफरेंस है? दोनों ही अलग-अलग सीरीज हैं, दोनों ही हर साल लगभग इनके नए संस्करण छपते रहते हैं, हालांकि बदलाव कभी-कभी होता है। तो ये किताब इसका मैंने रिव्यू कर चुका हूं मैं आपको, और इसके जो टॉपिक्स वगैरह हैं मैं आपको दिखा चुका हूं। ये खास तौर से लिखी जाती है जो UPSC का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग, उसमें जो हिस्ट्री ऑप्शनल में सिलेबस दिया जाता है उसके अकॉर्डिंग ये बुक लिखी जाती है और वो जो टॉपिक्स हैं वो सामान्यतः इसके अंदर शामिल हैं। तो इसके टॉपिक्स मैंने आपको दिखाए हैं, इसका भी मैं पूरा रिव्यू कर चुका हूं, तो आप देख सकते हैं। उससे और इसमें यदि मैं अंतर करूं तो क्या डिफरेंस है। ये विश्व इतिहास है 1500 से 1950। अब 1500 से 1950 के टॉपिक ऐसा नहीं है कि इन दोनों में सेम है, इसीलिए ये किताबें अलग हैं। 1500 से 1950 के कई एक्स्ट्रा टॉपिक ये जो मेरे बाईं तरफ है विश्व इतिहास, इसके अंदर लिखे गए हैं। जो दाईं तरफ वाली है उसमें इस वाले टॉपिक तो हैं ही, लेकिन आधुनिक विश्व इतिहास के कुछ और टॉपिक हैं, जैसे शीत युद्ध से संबंधित हैं और जो एक ध्रुवीय विश्व बाद में जो सोवियत संघ का विघटन है उसके बाद में अमेरिका के प्रभुत्व वाली बात है, वो बातें इसके अंदर दी गई हैं। औपनिवेशिक मुक्ति, ये देखिए यहाँ से आगे ये जो आठवां पॉइंट दे रखा है शीत युद्ध, इससे आगे आगे के, अब मैं इसको पास नहीं ला पाऊंगा, काफ़ी बड़ी बुक है, फटने का डर रहता है हाथ में, फिर ये कंट्रोल भी नहीं हो पाती।
तो ये देखिए, यूरोप का एकीकरण, उपनिवेशवाद का अंत तथा अल्प विकासशीलता, सोवियत संघ का विघटन और एक ध्रुवीय विश्व। इसके बाद में देखिए वैश्वीकरण और विश्व में शीत युद्ध की समाप्ति और अमेरिकी प्रभुत्व। ये जो 1945 यानी दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति और संयुक्त राष्ट्र संघ के गठन के बाद के जो टॉपिक हैं, वो टॉपिक आपको इस विश्व इतिहास वाली बुक में नहीं मिलेंगे। अब ये डिफरेंट कैसे है फिर? यदि 1500 से 2000 वाली बुक और 1500 से 1950 वाली में सिर्फ 1950 से बाद का ही डिफरेंस होता तो इस किताब की कोई ज़रूरत ही नहीं होती थी, जबकि ये किताब हर साल वो नए तरीके से छापते हैं। जो अभी मेरे पास है ये 2020 का एडिशन है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या दिया गया है। ये जो दाईं तरफ वाली बुक है इसका पूरा रिव्यू मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर मौजूद है, वहाँ से आप देख सकते हैं। किताबों की प्राइस की बात करें तो दोनों का प्राइस लगभग तीन सौ सत्तर रुपये के आसपास ऑनलाइन मिलता है, 370 से 390, 400 तक, यानी पौने चार सौ से चार सौ रुपये के बीच में ही ये दोनों किताबें आपको मिलती हैं। ऑफलाइन का मुझे पता नहीं रहता क्योंकि मैं मोस्टली जो किताबें हैं वो ऑनलाइन ही खरीदता हूँ। अब मैं इसका दिखा देता हूँ, इसका मैंने रिव्यू किया हुआ नहीं है, तो ये आप इसको देख सकते हैं, ट्वेंटीथ एडिशन 2020, और इसका मैं आपको दिखा देता हूँ और मैं ये भी बताने का प्रयास करूंगा कि कुछ एक टॉपिक्स कौन से डिफरेंट हैं इसके अंदर। जैसे यहाँ से इसके विषयानुक्रम की शुरुआत होती है, भौगोलिक खोजें, सामंतवाद का पतन, पूंजीवाद का आरंभ। ये जो डिक्लाइन ऑफ फ्यूडलिज्म है ये इसके अंदर दिया गया है, वो आपको आधुनिक विश्व इतिहास जैन एंड माथुर में नहीं मिलेगा। इसका नाम है विश्व इतिहास, उसका नाम था आधुनिक विश्व इतिहास। तो वो ये, और ये बिगिनिंग ऑफ कैपिटलिज्म है, ये भी उसमें नहीं मिलता है। यूरोप में पुनर्जागरण और धर्म सुधार, पुनर्जागरण आपको इसमें मिल जाएगा लेकिन धर्म सुधार इसके अंदर नहीं है। जबकि जो एक Assistant professor के लिए अलग से निकाली है, दो मैंने आपको पहले दिखाई छोटी बुक, उसमें आपको पुनर्जागरण और धर्म सुधार दोनों मिलते हैं। तो ये इसमें एक धर्म सुधार वाला डिफरेंट हो गया आधुनिक विश्व इतिहास से। इसके अलावा नवीन निरंकुश राजतंत्र राष्ट्र राज्योदय, ये टॉपिक में भी कुछ बातें इसमें डिफरेंट दी गई हैं। ये जो दिया गया है वाणिज्यवाद, पश्चिमी यूरोप में वाणिज्यिक क्रांति, थोड़ा सा पास से दिखाने की कोशिश कर ही लेता हूं मैं। ये देखिए, ये इसके अंदर है, वो आपको आधुनिक विश्व इतिहास में नहीं मिलेगा। फिर उसके बाद में इंग्लैंड में संसदीय संस्थाओं का विकास, ये टॉपिक आपको उस बुक में नहीं मिलेगा। तीस वर्षीय युद्ध और यूरोपीय इतिहास में इसका महत्व, ये भी उसमें नहीं मिलेगा। हालांकि इसका थोड़ा बहुत विवरण आपको बीच बीच में कहीं मिल सकता है, लेकिन अलग से टॉपिक ये नहीं है उसके अंदर। फ्रांस का प्रभुत्व, विश्व के वैज्ञानिक दृष्टिकोण का अभ्युदय तथा प्रबोधन का युग, तो ये, ये जो बात है ये उसमें अलग से ऐड की गई है। हालांकि उसमें शुरू में ये टॉपिक दे नहीं रखा है, लेकिन पुनर्जागरण के बाद में ये जो मॉन्टेस्क्यू, वोल्टेयर, रूसो वगैरह वो उसके अंदर ऐड हैं, जो आधुनिक विश्व इतिहास आती है उसमें अधिकांश इसमें से ऐड किए गए हैं। फिर अमेरिका की क्रांति, ये उसमें भी है। फ्रांस की क्रांति, नेपोलियन का युग, ये उसके अंदर भी है, ये आप उसके अंदर भी पाएंगे और सेम ही मिलेगा आपको। मोस्टली मतलब लाइन टू लाइन मैच करता है, इन्होंने अलग से कोई लिखने का प्रयास नहीं किया गया। ऐसा नहीं है कि आप फ्रांस की क्रांति इसमें पढ़ेंगे और उसमें पढ़ेंगे तो डिफरेंट मिलेगा, ऐसा नहीं है। इसमें कुछ टॉपिक एक्स्ट्रा हैं।
पश्चिमी यूरोप में उदारवाद एवं प्रजातंत्र का विकास, मैं आपको इसके अंदर टॉपिक दिखा देता हूँ। कई बार क्या होता है कि जैसे यूपी में Assistant professor का भी एग्जाम होने वाला है तो उसमें अलग प्रकार का सिलेबस है, राजस्थान में अलग प्रकार का सिलेबस है, किसी दूसरे स्टेट में PGT में अलग सिलेबस होता है, कहीं Assistant professor में अलग सिलेबस होता है, तो या स्टेट पीसीएस में कोई अलग टॉपिक हो सकते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूं कि आपको कौन से बुक में कौन सा टॉपिक मिल सकता है। ये जो किताब है ये क्यों छाप रहे हैं, क्योंकि कई यूनिवर्सिटीज़ में बी एम ए में कुछ प्रोग्राम्स में लगती है, कुछ सेमेस्टर्स में है, तो ये टॉपिक है, इसलिए ये बुक वो छापते हैं क्योंकि ये यूनिवर्सिटीज़ में रिकमेंड की जाती है। तो ये डिफरेंट है, बिकती है, इसीलिए वो हर साल इसको छापे जा रहे हैं। यूरोप में समाजवादी तथा श्रम आंदोलन, ये टॉपिक आपको उसके अंदर नहीं मिलेगा, हालांकि औद्योगिक क्रांति तो सब में मिलता है, इनकी तीनों ही किताबों में है। फिर इटली का एकीकरण, जर्मनी का एकीकरण, ये सारी बातें आपको उसके अंदर मिल जाएंगी। फिर इसके बाद में देखिए कुछ टॉपिक्स और हैं जो आपको अलग तरीके से मिलेंगे। देखिए यूरोपीय शक्तियां तथा ओटोमन साम्राज्य, ये जो ओटोमन एम्पायर वाला टॉपिक है ये बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से उसके अंदर अलग से मेंशन किया हुआ नहीं है, साथ साथ में आपको कुछ मिल जाएगा। फिर ये देखिए पेरिस शांति संधि तो सभी में मिलती है, और उसके बाद में रूस की क्रांति उसमें भी है। इंडोनेशिया, चीन तथा हिंद चीन में राष्ट्रवादी आंदोलन का अभ्युदय, ये उसमें भी है। हालांकि आपको शुरुआत में जो है उसके अंदर अलग से टॉपिक इतना हाईलाइटेड नहीं दिखेगा, लेकिन उसके अंदर है ये। चीन में साम्यवाद का उदय तथा स्थापना, अरब संसार में जागृति, मिस्र में स्वाधीनता तथा सुधार हेतु संघर्ष, कमाल अतातुर्क के अधीन आधुनिक तुर्की का आविर्भाव, ये टॉपिक उसके अंदर आपको विशेष तौर से नहीं मिलेगा। विश्वव्यापी आर्थिक मंदी, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, इसमें क्या है, एक तो आप ये सोच रहे होंगे इतने सारे टॉपिक, लेकिन इसमें हाईलाइट ज़्यादा किया गया है। देखिए 20-20 पेज के टॉपिक हैं, लेकिन उसको भी अलग से मेंशन किया गया है, इसलिए आपको लग रहा है। लेकिन ओवरऑल यदि मैं बात करूं तो आप इसमें देख लीजिए, जापान में सैन्यवाद का उदय, ये द्वितीय विश्व युद्ध, ये तो सब इस सभी बुक्स के अंदर होता है, उसमें भी है। अब इसमें डिफरेंट क्या है जो मैंने आपको कुछ टॉपिक्स बताए। ओवरऑल यदि हम देखें तो लगभग 30 से 35% आपको इसके अंदर अलग टॉपिक मिलते हैं, डिफरेंट मिलते हैं उससे, जो कि हालांकि आपकी UPSC की बात करें तो उसके सिलेबस में तो नहीं है, लेकिन फिर भी कई जो स्टेट के एग्जाम होते हैं उनके अंदर ये मिलते हैं। Assistant professor के एग्जाम में कई स्टेट में ये टॉपिक्स आपको मिल जाते हैं, या यूनिवर्सिटीज़ में एग्जाम में ये इस प्रकार के टॉपिक आपको मिल जाते हैं। तो ये डिफरेंट बुक है, यानी कंफ्यूज हो जाते हैं। कई बार आप सर्च करते हैं अमेजॉन वगैरह पर Jain एंड माथुर की world history, तो सबसे ऊपर वो आती है, कोई नीचे स्क्रॉल करता है तो ये दिखाई दे जाती है, फिर कंफ्यूजन हो जाता है कि कौन सी बुक लेनी चाहिए। तो आपको अपने टॉपिक्स के अकॉर्डिंग लेनी है। इसके टॉपिक्स मैंने आपको दिखा दिए, बाकी की जो दोनों बुक्स हैं उनके रिव्यू मैं कर चुका हूं, तो आप चैनल में यदि ढूंढेंगे तो आपको मिल जाएंगे आसानी से। बुक रिव्यूज़ की भी प्लेलिस्ट है, एक world history book reviews की भी एक प्लेलिस्ट है, दोनों में आपको ये वीडियोज़ मिल जाएंगे। तो ये तीनों किताबें, मेरे कहने का मतलब ये है कि डिफरेंट है, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। विश्व इतिहास 1500 से 1950 और विश्व इतिहास, आधुनिक विश्व इतिहास 1500 से 2000 में सिर्फ 50 साल का ही अंतर नहीं है। 1500 से 1950 में 450 साल का जो इतिहास है उसमें भी कई टॉपिक्स एक्स्ट्रा हैं जो कि इस विश्व इतिहास वाली बुक में ऐड किए गए हैं, जिसके बारे में अधिकांश लोग जानते ही नहीं हैं। अब विश्व इतिहास की इन तीन किताबों का मैंने आपको डिफरेंस बताया ताकि आपका कंफ्यूजन दूर हो। देखिए, चैनल पर मैं बुक्स के रिव्यूज़ करता हूँ। एक तो ये इसलिए करता हूँ कि मैं आपको अच्छी बुक्स की जानकारी दे सकूँ। दूसरा इसका मोटिव, मेन मोटिव ये भी रहता है कि मैं आपको चूज़ करके बता दूं कि किस बुक के अंदर क्या दिया गया है, ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे, क्योंकि हर किसी शहर में सारी किताबें मिलती नहीं हैं। तो यदि आप बुक खरीद कर उसको पढ़ के आपको बाद में पता चलता है कि ये मेरे लायक नहीं है, मुझे तो दूसरी खरीदनी होगी, तो एक साथ कितने विद्यार्थियों के पैसे वेस्ट होते हैं। और मैं यदि एक व्यक्ति इन पुस्तकों को खरीद कर आपको बता देता हूं तो मैं कोशिश करता हूं कि बहुत सारे विद्यार्थियों के रुपए बच जाएं और उनको ये भी पता चल जाए कि उनके लिए कौन सी बुक ज़्यादा उपयोगी है। तो ये चैनल का मोटिव रहता है। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को आप लाइक जरूर करेंगे, कमेंट जरूर करेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करेंगे। इसके अलावा आप प्लेलिस्ट जरूर चेक कीजिए, वहां पर बहुत सारी बुक्स के रिव्यूज़ और टीचिंग वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे। धन्यवाद।